ओम नमः शिवाय दोस्तों, भगवान शिव पर शहद चढ़ाने की क्या लाभ हैं, किस प्रकार शहद चढ़ाना चाहिए और शहद चढ़ाने से हमें किस फल की प्राप्ति होती है। मित्रों, सावन का महीना आने ही वाला है। 2023 में तो 19 साल के बाद दो सावन पड़ रहे हैं, यानी अधिक मास भी सावन के बीच में ही है, इसीलिए इस बार दो सावन रहेंगे। ऐसे में यदि आप सावन के आठ सोमवार लगातार भगवान शिव को शहद अर्पित करते हैं तो आपके सभी रोग मुक्त हो जाते हैं, आपके शरीर के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। विशेष रूप से शहद चढ़ाने से शारीरिक कष्ट, जो भी बीमारी है वह दूर होती है, नेत्र संबंधी रोग दूर होते हैं। यदि आपको दूर और पास का नज़र कमज़ोर है तो शहद अवश्य ही चढ़ाएं, काफ़ी हद तक आपके नेत्र रोग कम हो जाएंगे। नेत्र में एलर्जी है या कोई और नज़दीक का और दूर का कम दिखाई देता है, तब भी आप शहद भगवान शिव को अर्पित करें। सबसे पहले भगवान शिव को शहद चढ़ाएं, उसके बाद शुद्ध जल से भगवान का अभिषेक करें, या फिर आप जो जिस जल से अभिषेक करते हैं उसमें कुछ बूंदें शहद की मिला लें और उस जल से भगवान शिव का अभिषेक करें और भगवान शिव को अपने शारीरिक कष्ट दूर करने की प्रार्थना करें। शहद चढ़ाने से नसों संबंधी रोग भी दूर होते हैं। यदि आपकी नसें ब्लॉक हैं, शरीर में बहुत दर्द है, टांगों में, बाजू में, कहीं पर भी आपकी नसों में प्रॉब्लम है और ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से नहीं हो रहा है, तब भी आप भगवान शिव को लगातार सावन के सोमवार या लगातार सावन में 40 दिन, क्योंकि इस बार तो 59 डेज़ के सावन का दिन है तो इनमें 40 दिन आराम से ही बन जाएंगे। तो आप लगातार 40 दिन सावन के महीने में शहद मिले जल से भगवान शिव का अभिषेक करें या फिर गंगा जल भी उसमें थोड़ा सा मिला लें। ये सब चढ़ाने से भगवान अति शीघ्र प्रसन्न होते हैं और अवश्य ही आपको लाभ मिलता है। तो मित्रों, शहद को आप भगवान शिव पर इस सावन के महीने में अवश्य ही अर्पित करें। यदि आप हर रोज़ नहीं जा पाते तो कोई बात नहीं, आप केवल सावन के सोमवार के दिन भी शहद मिले जल से भगवान का अभिषेक करें, या फिर पहले आप शहद चढ़ाएं, उसके बाद शुद्ध जल से अभिषेक करें। इससे आपकी बीमारियां दूर होंगी, नसों संबंधी रोग तो अवश्य ही दूर हो जाते हैं और आँखों की जो भी बीमारी है वह भी दूर होती है। तो इस तरह से शहद आप यदि शारीरिक कष्ट से जूझ रहे हैं तो भगवान शिव भोले को शहद आप अवश्य ही चढ़ाएं। आपको भी हमारी यह छोटी सी जानकारी अच्छी लगी है तो आप इसी तरह की और जानकारी के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें।